तो बिलकुल आपको इन तक इस class को देखना है, देखे आपके लिए इतना मेहनत कर रहा है, तो यह आपको ज़धा से आपने फ्रेंड्स के गूरूप को गरे जहां भी हर जगे सेर करें, ताकि आपके दोस्तों को भी जो help होंगे, और जो बच्चे बाकी subject का अगर आप लोग यही आपका paper है, original paper है, बिलकुल not करते चलेंगे एक एक चीजों को, तो चले डियर हम लोग start करते है, जैसे के लगूत्र question को पहले हम लोग पहले इसका solve करेंगे, लगूत्र, जैसे के लगूत्र में क्या है, कि आपको 20 question लगूत्र पूछा जाएगा, जिसमें से आपको कि screen पर आपको दिख पाड़े होंगे, आप देख पाड़े होंगे, कि जारखन में सारवधिक जनसिंख्या, किस जनजाती की है, तो हम लोग जानते हैं, जनजाती जो जनसिंख्या, जो सबसे ज़दा जो आपका पता है, जारखन में संथाल का है, किसका संथाल सबसे ज़दा जो है कहां पे रहता है वो जारखन में रहता है नौट कर लिजेगा सिर्फ इतना ही वर्ड लिखना आपको दो नमर मिल जाएंगे ठीक है तो यह लगूत रहे अब देखे रूको और जाओ निस्वात किसको कहा जाता है जो परियावरन का नुकसान किये बिना शमसियाओं को फिर आपको नुकसान किये बिना तो यह भी आपका दो नमर का है इसको भी आप लोग नॉट कर लेंगे, लेकिन इसका आपको देखिए, अभी मैं आपको यह दिखाड़ा हूँ, यह question paper, फिर आपको जो है, मतलब morning में फिर मिल जाएंगे आपको जो है, इसका subjective question पूरा आपको मिल जाएंगे, answer के साथ, बुल्कुल आपको typing किये हुए, लेक इसको कहते हैं, लोग देखें, उत्परवास जो है, क्या होता है, यानि किसी वेक्ति द्वाड़ा उस भोली की काई को छोड़ देना, उसी को है, जो क्या कहा जाता है, जहां पर उसका, मतलब जनम होआता, जो बच्पन से जहां रहता है, उसी को ही, आप लिखें, जो कोई अफ्रीका एम एसिया का मिर्तिदर जो है, बढ़ा दिया है, तो आप लोग को पता है, अभी सबसे ज़्यादा जो है, यह मिर्तिदर बढ़ा होगा है, किस से, टाइफाइट के ओज़े से, सबसे ज़्यादा आप लोग को पता होगा, टाइफाइट एक बुखार होता है, यह जो है मानव विकास सुसकांक के निकाले हैं और यह मानव विकास सिसकांक से जुरे हुए है बिल्कुल आप प्रफील लिख लिएगा यह भी आपको दो नमर मिल जाएंगे लेकिन जवाब कितना देना मात्रा आपको 10 परश ने काई तो 5 परश ने तो आपको आईसी बता अब देखें लिए अब थोड़ा साइस जोटा सब करते हैं अंगुर की किरसी कि परदेश की विशेष्ता है तो जानते हैं जो सबसे जब जब लोग जानते हैं ना सीक हुगरे में सबसे जब जब इस पर अंगुर उत्पादन होता है ठीक है जी चैले आगे देखेगा हम दो जानते हैं बहारत के चार प्रमा भासा कौन सा है विविने प्रकार नाम ढूम को अधम सुपता है J2 में और इन चारों परकार के कोला का नम आपको लिखना है, यहां भी आपको दो नमर मिल जाएंगे, आठ कोशन आपको यहां से समझ में आ गया है, अब देखें, योजना आयोग का गठन किस वर्स हुआ था, सब जानते हैं, यह भी आपको दो नमर मिल जाएंगे, हम लोग जानत ुए बोपो भारत में निडियात होने वादी कि जो बहुत आज espaço असलियात करते हैं उसके पेट्यूनुन पुत्पादन तेल अबूशन होगे रहें किम्ति धातू होगे रहें इंजिनियर का समान यह सारा चीज जो हम लोग किस क्या करते हैं निभियात करते हैं ठीक है चैले तो यह आप लोग कथा यह नहीं हम लोग को दस को सन यह अलगू उत्रे का सॉल्ब कर लिए यह आपको यह पूछा है मैं टस काई आता क्यों और आठ लूब उस्तीत को प्रभाइद करने वाले का वर्माश का के च्छटा की अप्ोस्तित का इंटवारिट करने वाले कारोल का वर्म किजिए यह आपका 5 शरसा सी देख लिजै तो इन चीजों को बना करके आप लिख सकते हैं तीक है आप बताएगा रोपन किर्षी के किनी पांच विश्यस्ता का उएखा कीजिए तीक है भारत रोपन किर्षी का बनाना है तो यह जो है आप लोग का अपका सब्जेक्टिव कोशन में अभी आपको एक कबर कड़ा है अब जो चलते हैं इसका आप लोग जदा सदा ज़दा ज़दा सेर कड़े ताकि आपके दोस्तों को भी जो इससे हैं है होंगे ठीक है तो चलिए हम लोग इसका अब्जेक्टिव कोशन के और चला है शुरू करते हैं तो इसमें आपको सत्तर कोशन पूछे जाएंगे जिसमें से आपको कितने का आंसर देना होता है है तो बताईएगा आपके सामने चार उप्शन है आर्थिक भूगोल, अधीवास भूगोल नगर्ये भूगोल यह राज्मितिक भूगोल हम लोग जानते हैं कि आर्थिक भूगोल के अंसर जो आता है वो कौन को नसा आता है प्रियाटन भी आता है तो इसका आंसर आंसर आ हैंगे तो आप लो बताऎेगा ये कौन से होगा आपको पता हो आचीव है नहीं होगा युद में तो Leemok इसका अंसर आपका क्या होजाएगा उत्तर आधुनिक पिशन आपफि ऐसे हो नेच्ट पर चलते हैं हाँ गोटन, क Sat किस महदिफ में रहते हैं, ये एक जंजाती है, ये कहाँ पे रहता है ये आपको बताना है, तो बिलकूल आपको पता होना अच्छी है, ये जो Pale इसे में रहता हैं, कुरुद法 4 आपके स्क्रेन पे, बताईएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा निमिलखित में से कौन लोग और परियावरण के बीच अंतिकिरिया का याईनि सारवधिक जो है महत्पून कारेक है इनके बारे में आपको बताना है आपके सामने चार ओप्सन दिया हुआ है इसका आंसर क्या हो जाएगा चले तो इसका अगर आंसर की अगर बात किया जाए फोन नमर कोशन का तो इसका आपका प्रौध होगी कि यानि टेक्नोलोजी इसका आंसर जो आप लोग का बिल्कुल पेरवच्चो राइट आंसर हो जाएगे क्या को इसका आपने के लिए नियुंतम आयू कितनी हुनी चाहिए देखिये साक्षर्था जमें आप आगा जाता है अगर वा सांप है इसको अपने盈 लिखना परना आता है तो क्या हो गया नहीं साक्षर्था मैं बच्चों राइट आंसर उदाएंगे जितने सारे बच्चे आप लोग भी बताएं बिल्कुल आप लोग का अंसर परफेक्ट है को सब्सक्राइब निमिलखित में से कौन सही यूग में पर फूल उत्पाधन के लिए परसीद है निदरलेंड है नामी विया है आपका बराजील है मैं किसको है तो जानते हैं यह निदरलेंड सब जानते है और निदरलेंड निदरलेंड आपका पर प्यारबच्चों राइट आंसर हो जाएंगे ऑके चले कोशन नमर 15 देखेंगे का option D, पेरे बच्चो राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है, चले, question 11 देखेंगे, आपके screen पे, आपके समख्च में, चले, बताइए कि इसका answer क्या हो जाएगा, silicon घाटी, जो है, कहां पे वस्ती था, आपको बताना, silicon घाटी, यह, San Francisco में है, मासको में है, पर्थ में है, दिल्ली में है, ठीक है, चले, तो इसका answer आपका प्रफेक्ट आंसर हो जाएंगे, यह, जितने सारे बच्चे बता रहा है, बिल्कुल, आप लोग का answer परफेक्ट है, ठीक है, चले, question number 12 देखेंगे, आपके screen पे, हाँ, Lawrence सार परदेश जो उत्पादित करता है, कहां पर बताना है, ठीक है, Lawrence सार परदेश उत्पादित करता है, लोह एस उत्पादित करता है, सोना, खोईला या आपका अभरग, तो बताए परफेक्ट इसका answer आप लोग का बताना है, यह बताना, आप लोग को 30 नमर कोशन का, तो इसका answer आपका जोगा, रोपन, किरसी, बिल्कुल, प्यारे बच्चो, राइट आंसर हो जाएंगे, जितने सारे बच्चे आप लोग रोपन बता रहे है, कोशन आपके screen पर आगे, 15 नमर कोशन आपके screen पर आपके समक्ष में, ओके, चले, बताए इसका answer आपका क्या हो जाएंगे, व्यक्ति श्वामित वाली अर्थवयस्ता बताना आपको, यह कौन सा answer होगा, इसका 15 का, तो इसका answer की अगर बात कहें, तो पुंजी वादी अर्थवयस इसका answer कहां परता हो, जारकर में परता है, ठीक है, चले, नमिलखित में से कौन सा, जो है, सही युग में, आपको इसमें से पस्टाना है, इसका answer बिलकूर इसका perfect होगा जी, चले, तो इसका answer कि अगर बात कहा जाए, पैरवच्चो तो इसका answer आपका यह जागा, इन में से सबी इसका अंसर आपका option d पहेरबचो राइट आंसर हो जाएंगे, निम्लकित में से कौंसा ओधोगिक नगर है बताएगा, तो जबुझीख नगर जो आएगा, तो जमस्यत्पूर एक ओधोगिक नगर है उसका अंसर आप लोग का प्यार आप डियाद आंसर हो जाएगा, ज अपने हम लोग जाने हैाँ किन दो देशों के विदवांने माना विकास असका का विकास क्या है है तो हम होगा किसी होगा बताइगा ठीक замंद्री पतर है हम लोग जानते हैं विशो के परमुख समंदरी पतन जो विस्तिरित पतन हो जाएगा और इसका आँसर आपका विस्तिरित पतन राइट आंसर हो जाएगा भारत का सबसे लंबा राष्टे राजमार्ग जो है कौन सा है यह सभी को पता है कि स्रीनगर से लेकर कणियाकुमारित पतना बी तो अवस्तित है तो यह बिल्कुल आपको बता है तो यह बिल्कुल आपको बता है महा और तापी बैसिंपर और इसका आँसर आप लोग का 24 का पर बच्चो C प्लकुल इसका आप लोग का राइट आँसर हो जाएंगे ठीक है चलिए कोसन देखेंगे मैगनीज मैगनीज दिच्छे पया जाता है कहां पर पया जाता है तो हम जो आन्ट वाना उकरम है ठीक है तो तो इसका आंसर आप लोगा पैरे बच्चो 25 जो होगा गोएडवाना यानि आप लोगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे, कोरभा खनान छेत्रा अवस्तित है बताईए, कोरभा जो है, यह कहां पर अवस्तित है, तो 26 नमर कोश्चन का पैरे बच्चो इसका आप लोगा होता है और यह बिल्कुल इसका आंसर आपका सी जो है पैरे बच्चो राइट आंसर हो जाएंगे, ओके, चलिए, सभी बच्चो का आंसर आप लोगा बिल्कुल परफेक्ट होगा, चलिए, कोशन देखेंगे, निमिलिखित में से किस राज्य में परमान उर्जाक के अंदर नहीं है, देखें, यह साड़े कोशन आलड़ी मैं आप लोग को करा रखा हूं, अगर आप लोग जो बच्चे मेरे चैनल के साथ जूरे हुआ है, तो आप लोग बहुत अच्छे से सॉल्व कर पाते होंगे इस सब कोशन को, ठीक है, तो जो बच्चे चैनल को आप लोग कोशन का आपका प्यार बच्चों, तो इसका आप लोग का लोग का राइट आंसर हो जाएंगे, ओके, चैनल कोशन देखेंगे, हाथी दात उद्योग संबनी थे, किस से है, बताएगा, तो सबको पता है कि यह जो है, मतलब किस से संबनी थे, यह पसू से है, तो बिलकुल पसू हुए है, चैनल कोशन देखेंगा, आपके स्क्रेण पे, क्या करता है, आप देख पाने हैं, आप 1-3 नुम्र कशन, निमिलखित मैं से कौन सा पर्सांत मा सगर के तट पर अवस्तित है, तो बताएगा, 31 नुमर कोशन का आपका आंसर जो पैर बच्चों, यह बैंकू पेरे बच्चों, तो सभी बच्चों को आप लोगों पता है, इसका आंसर जो होगा आपका है, और इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल D, राइट आंसर हो जाएंगे, ओके, चलिए, वड़ से 2021 में भारत की जनसिंख्या कितनी थी, तो भारत में हम लोग जानते हैं, भारत की भी हार में, ठीका जीए?